हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं कक्यूम्बर रायता। ये रायता जितना टेस्टी होता है ना, गर्मियों में उतना ही रिफ्रेशिंग भी लगता है। आइए देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। मैंने इसके लिए लिया दो कप दही, एक कप कसा हुआ खीरा और मैंने लिया मिंट, चीनी, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, काला नमक, सफ़ेद नमक, हींग और दो हरी मिर्च। और चलिए हम अपना रायता बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपने दही को स्ट्रेनर की मदद से छान लेंगे। मुझे ऐसे स्ट्रेनर से स्ट्रेन किया हुआ दही अच्छा लगता है। अगर आपको ऐसे पसंद नहीं है तो आप हाथ से भी फेंट सकते हैं या फिर ब्लेंडर से भी ब्लेंड कर सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा हमारा दही हो गया। अब हम इसमें अपने सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करते हैं। सबसे पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कक्यूम्बर। कक्यूम्बर को मैंने पहले ही धोकर पील करके कद्दूकस से ग्रेट कर लिया था और अब हमने इस दही में अपना कक्यूम्बर ऐड कर दिया है और अब हम इसमें अपने बाकी सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड करते हैं। अब मैंने इसमें डाल दिया अपनी हरी मिर्चें और अब हम इसमें डाल रहे हैं अपने चीनी पाउडर और अब जीरा, काली मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, काला नमक, सफ़ेद नमक, हींग और पुदीना। अगर आपके पास सूखा पुदीना नहीं है, मैं हमेशा गर्मियों के लिए सूखा पुदीना ड्राई करके रखती हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप फ्रेश मिंट का भी यूज़ कर सकते हैं। आप कक्यूम्बर रायता में मिंट यूज़ करके देखिए, आपको बहुत रिफ्रेशिंग लगेगा और इससे इसका टेस्ट भी डबल हो जाएगा। और चीनी रायता में यूज़ करने से रायता मीठा नहीं होता, बल्कि परफेक्ट टेस्ट आता है इसका दही की खटास का और इसकी मिर्च का। इसको मैंने गार्निश किया है ड्राइड मिंट लीव्स और रेड चिली पाउडर से। अगर हमारा, आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और thanks for watching our video.